आप सभी को मेरा नमस्कार। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पे चर्चा करेंगे जो पशुपालन में बहुत बड़ा अभिशाप है। अधिकतर पशुपालक भाई यह शिकायत करते हैं कि हमारा पशु अभी अभी ब्याया है, लेकिन उतना दूध नहीं दे रहा है जितना कि उसे देना चाहिए। एक मानक से वह कम दूध दे रहा है, जबकि पशु हमारा बहुत महँगा है। तो ऐसी परिस्थितियों में पशुपालक का बहुत ज़्यादा आर्थिक नुकसान हो जाता है और पशुपालक बहुत असहाय महसूस करता है। पशुपालक यह बताता है कि हमने इसको बहुत सारी कैल्शियम भी पिला दी है, विटामिन्स की प्रिपरेशन पिला दी है, शतावरी, जीवंती, ये सारे सिरप पिलाए जा चुके हैं, बहुत सारी पवासने की गोलियाँ भी खिलाई जा चुकी हैं, पर ऐसा क्या कारण है, क्या कारण है कि वह पशु पूरी तरह से दूध में नहीं आ रहा है? इसी विषय पे आज हम चर्चा करेंगे और मैं बहुत ही हैप्पी फील कर रही हूँ, बहुत अपने आप को खुशनसीब मान रही हूँ कि मैं आपको यह इसका कारण बता सक बता पा रही हूँ, यह चीज़ मैं आपसे शेयर कर पा रही हूँ कि ऐसा क्या कारण है जिस कारण से पशु पूरी तरह से दूध में नहीं आता है। चलिए चर्चा करते हैं। सबसे पहला कारण तो यह है कि हो सकता है कि पशु की बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो। बच्चेदानी के इन्फेक्शन को हम साइंटिफिक लैंग्वेज में मेट्राइटिस कहते हैं। आपको अजीब लगेगा, कहे आप कहोगे नहीं नहीं, उसकी योनि से कोई गंदगी नहीं आ रही है, कोई इन्फेक्शन नहीं है, लेकिन यह इन्फेक्शन ऐसा होता है जो हमें दिखाई नहीं देता है। पशु ब्याया है और अंदर ही अंदर उसकी बच्चेदानी में मवाद बन रहा है, जिस कारण से पशु पूरी तरह से दूध में नहीं आ पा रहा है। दूसरा कारण यह है, वह भी आपको आश्चर्यचकित करेगा, आपको लगेगा कि नहीं नहीं ये तो हो ही नहीं सकता है, लेकिन यह भी एक कारण होता है और वह कारण है सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस। मैस्टाइटिस मतलब उसके थन में इन्फेक्शन, और ऐसा इन्फेक्शन जो कि दिखाई नहीं दे रहा है। पशुपालक बोलेगा नहीं थन बिल्कुल सही है, थन बिल्कुल लाल नहीं है, कोई सूजन नहीं है, दूध बिल्कुल नॉर्मल है। तो जी हाँ, यही लक्षण होते हैं सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस के। अगर इन दो परेशानियों का इलाज आपने करवा लिया है, आपने कैल्शियम भी पिला लिया, शतावरी, जीवंती, सोंठ, अजवाइन और ये जो पवासने की गोलियां हैं ये सब खिला ली हैं, लेकिन फिर भी आपका पशु नॉर्मल नहीं आ पा रहा है, साथ ही साथ पशु चिकित्सक ने भी एंटीबायोटिक्स लगा दी हैं, फिर भी पशु दूध पे नहीं आ पा रहा है, तो एक इम्पॉर्टेंट कारण हो सकता है, वह होता है हार्मोनल इम्बैलेंस। कुछ इंपॉर्टेंट हार्मोन्स हैं बॉडी में, जैसे कि प्रोलैक्टिन और ऑक्सीटोसिन। इन हार्मोन्स के इम्बैलेंस के कारण भी पशु दूध नहीं देता है, तो आपका पशु चिकित्सक इससे संबंधित भी इंजेक्शन लगाएगा और आपके पशु को नॉर्मल दूध उत्पादन पे ले आएगा। जब इस तरह की गंभीर समस्या को लेकर आप किसी कुशल पशु चिकित्सक के पास जाएंगे तो वह आपको बताएंगे कि यहाँ इस तरह की समस्या है, और इसके लिए वह डॉक्टर क्या करेगा, आपके पशु को एक एंटीबायोटिक देगा और वह एंटीबायोटिक लगभग तीन दिन तक देगा।
पहले दिन एंटीबायोटिक देते ही दूसरे दिन आपको दूध के उत्पादन में वृद्धि दिखाई पड़ेगी, दूध में अंतर दिखाई पड़ेगा और अगर वह अंतर आपको दिखाई पड़े तो आप समझ लीजिएगा कि उसकी वजह जाने कितनी शतावरी, जीवंती, आपने कैल्शियम की बोतलें पिला ली हैं और पवासने की गोलियां बाजार में आती हैं, मिर्ची, पवास बहुत सारे नाम से आती हैं, ये आयुर्वेदिक दवाइयाँ होती हैं जो बाजार में मिलती हैं। ये सब भी खिलाने के बाद असर नहीं हो रहा है तो समझ लीजिए ये दो कारण हैं जो मैंने अभी आपसे डिस्कस किए, जिस कारण से आपका पशु पूरा दूध में नहीं आ रहा है। एक अन्य इंपॉर्टेंट कारण भी है और वह है हार्मोनल इम्बैलेंस। इस तरह की बीमारी में सबसे महत्वपूर्ण तो यह है कि आप बहुत जल्दी जाग जाएं, मतलब बहुत जल्दी आप इसके लिए इलाज करने के लिए निकल पड़ें, ना कि अपना इलाज करने लगें, क्योंकि अगर आप इस इलाज में लेट करेंगे तो हो सकता है कि पशु उतनी जल्दी दूध में ना आ पाए या फिर ना आ पाए। तो ऐसी परिस्थिति अगर आपके साथ कभी भी होती है तो इसके लिए देर ना करें, तुरंत ही अपने पशु चिकित्सक के पास में जाएं। बाजार में होम्योपैथिक दवाइयाँ भी उपलब्ध हैं, उन होम्योपैथिक दवाइयों को देने से भी पशु दूध पे आ जाता है। दो बहुत ही महत्वपूर्ण होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं, आर्टिका अरेंस और फाइटोलैका। इन दोनों होम्योपैथिक दवाइयों की अगर हम थर्टी थर्टी पोटेंसी देते हैं और लगभग आठ से दस बूंद उसकी जबान पे हम चार बार डालते हैं तो पशु दूध पे आ जाता है। आशा करती हूँ ये जो पूरी जानकारी दी है आप सभी के लिए बहुत ही लाभप्रद होगी और यदि आपको इससे लाभ मिलता है तो आपसे अनुरोध करूँगी इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं आगे फिर हाजिर होती हूँ और बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारियों को लेके या बहुत सारी परेशानियों को लेकर और वीडियोस बनाऊंगी। Thank you.